अस्सलाम वालेकुम और अब हम डिस्कस करेंगे टीवी और रेडियो टॉक शोज़ के बारे में। ख़ास तौर पे टॉक शोज़ की हम क्यों बात करते हैं वो आगे थोड़ा चल के मैं बात करूँगी उसके बारे में, मगर अभी जो हमें बात करनी है या मुझे आपसे जो बात करनी है वो ये है कि टीवी और रेडियो क्यों। हमने एक सर्वे कराया और हमें पता चला कि सत्तर फ़ीसद ख़बर या जो हमारी एंटरटेनमेंट है सत्तर फ़ीसद जो है वो हम टीवी या रेडियो से लेते हैं। बाकी जो है वो हम एक दूसरे से बातचीत करते हुए लेते हैं या अखबार पढ़ के लेते हैं, पोस्टर पढ़ के लेते हैं या सोशल मीडिया से लेते हैं, मगर सत्तर फ़ीसद एक बहुत बड़ा हिस्सा होता है। तो इसीलिए ये दो मेन स्ट्रीम मीडिया जो है हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। पहले रेडियो बहुत ज़्यादा सुना जाता था। हमारे जो रूरल एरियाज़ हैं या जो हमारे गांव के इलाके हैं उनमें रेडियो अभी भी काफ़ी सुना जाता है। तो ये दोनों जो है हमारे लिए ज़रूरी मीडियम्स हो गए हैं। अब इसमें एक फॉर्मेट ऑब्वियसली है कि हम ख़बरें देते हैं, न्यूज़ बुलेटिन चलता है, ब्रेकिंग न्यूज़ आती है और ख़बर चलती है और हम कहते हैं हाँ जी अब हमें पता चल गया दुनिया में क्या हो रहा है, कैबिनेट्स बन रही हैं, हुकूमत चल रही है, रोज़ एक नई ख़बर आती है। मगर साथ साथ कुछ ऐसे टॉक शोज़ हैं जो कि या तबसर तबसरा करते हैं उनके बारे में, रिव्यूज़ होते हैं। For example capital talk show है या आपके पास कामरान ख़ान का एक टॉक शो है, ज़रा हटके है। मगर हमारे पास थोड़े से मज़ाहिया किस्म के टॉक शोज़ भी होते हैं, जैसे मज़ाकरात है और इस तरह के कई चैनल्स पे और आते रहते हैं। मॉर्निंग शोज़ भी हमारे पास होते हैं। ये सारा जो फॉर्मेट है ये टॉक शो का फॉर्मेट होता है। तो अब टॉक शो होता क्या है, अगर हम इसको देखें तो टॉक शो जो है उसके पीछे जब हम लिखना शुरू करें या सोचना शुरू करें तो उसका कॉन्सेप्ट जो है वो क्या होता है। उसका कॉन्सेप्ट ये होता है कि एक होस्ट होता है या दो होस्ट होते हैं और वो या आपस में बात करते हैं या गेस्ट के साथ बात कर रहे होते हैं। इसलिए उसको टॉक शो कहते हैं कि एक डायलॉग हो रहा होता है, बातचीत हो रही होती है, एक दूसरे को हम डिस्कशन के ज़रिए जो है वो आगे लेके लेके जाया जाता है। अब हम सोचें कि भाई अब इसमें क्या लिखना, एक बंदे ने बात करनी है, दूसरे ने जवाब देना है, ऑटोमेटिकली बातचीत हो जाएगी तो ये शो बन जाएगा। मगर ऐसा होता नहीं है। इसके पीछे भी आपके पास एक पूरी टीम बैठी होती है जो रिसर्च कर रही होती है, जो एक स्टोरी कॉन्सेप्ट लेती है, ब्रेनस्टॉर्म करती है कि भाई इस एपिसोड में या इस टॉक शो के शो में क्या बात होगी। अब हमने फ़ैसला कर लिया कि जी हमने बात करनी है कि आजकल बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही हैं। अब हमें इसके बारे में रिसर्च करनी पड़ेगी क्योंकि जो होस्ट है उसको पता होना चाहिए कि वो क्यों कह रहा है कि आजकल बारिशें ज़्यादा हो रही हैं, कितनी फ़ीसद बढ़ गई, पहले कितनी थी, अब कितनी ज़्यादा हो रही है, कहाँ कहाँ हो रही है, किस ज़ोरदार तरीके से हो रही है।
फिर हम ये कहते हैं कि जी कैरेक्टर डेवलपमेंट, इसमें कोई इंसान मौजूद हैं, कोई अफेक्ट हुए हैं, उनके कोई घर मुतासर हुए हैं, वो ख़ुद कोई मुतासर हुए हैं। फिर हम कहते हैं भाई जी ये सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, हमारे हमें पता है कि कैरेक्टर्स कौन-कौन होंगे इस पूरे एपिसोड में, तो हम एक आउटलाइन लिख लेते हैं। आउटलाइन में हम बताते हैं कि जी बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, बारिशों के हम बात करेंगे कि जी पहले कम थी अब ज़्यादा हैं, उसकी जो ज़ोर है बारिशों का ज़्यादा है, बहुत सारे लोग उससे मुतासर हो रहे हैं, हमारा आउटलाइन बन जाता है। और फिर हम स्क्रिप्ट की एक फ़र्स्ट ड्राफ्ट निकालना शुरू कर देते हैं और फिर जब फ़र्स्ट ड्राफ्ट हो जाता है तो फिर एक थर्ड आई लेकर आते हैं कि एडिटिंग हो जाए। लैंग्वेज जो है स्क्रिप्ट की वो कोई भी हो सकती है। अगर Urdu की Urdu का टॉक शो है तो Urdu में होती है, अगर अंग्रेज़ी का है तो अंग्रेज़ी में होती है। तो ज़बान इतनी ज़रूरी नहीं है जितनी कि आपका जो एक कॉन्सेप्ट है या एक फॉर्मेट है टीवी टॉक शो लिखने का वो ज़रूरी है। टॉक शो का स्क्रिप्ट बिल्कुल उसी तरह लिखा जाता है जैसे कि बाकी कोई भी स्क्रिप्ट हो वो आप लिख रहे हो, मगर यहाँ पर हमें जो देखना होता है वो ये देखना होता है कि जी एक डायलॉग हो रहा है, तो ज़रूरी नहीं है कि जो लोग हैं वो स्क्रिप्ट को हूबहू रट के वहाँ पे बात करें। एक डायलॉग होता है तो हमें आउटलाइंस देनी होती हैं रादर देन डायलॉग्स। तो हम अगर एक कॉन्सेप्ट करें और लेकर जाएं और देखें कि हम कैसे लिखेंगे, let's look at a morning show. तो हम लिखते हैं स्क्रिप्ट टीवी मॉर्निंग शो का। अब हमने फ़ैसला कर लिया कि जी जो हमारा स्टोरी का कॉन्सेप्ट है या जो आइडिया है स्टोरी का या कहानी का, वो मॉर्निंग शो है। अब मॉर्निंग शो का डेली एपिसोड लिखना पड़ता है आपको, क्योंकि रोज़ हो रहा होता है या हफ्ते में एक दफ़ा हो रहा होता है, बड़ा एक रेगुलर सा अपडेट होता है उसका। इसका क्या मतलब है कि हम स्क्रिप्ट ना लिखें, बस जाने दें, दो चार लाइनें लिखी और बस आगे बढ़ गए। एक्चुअली ऐसी बात नहीं है, हमें लिखना चाहिए। और जो अच्छे शोज़ होते हैं उनकी स्ट्रेंथ यही होती है कि उनकी स्क्रिप्ट बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, और जो होस्ट होता है उसके पास एक लाइनें होती हैं, बड़े मज़े मज़े के चीज़ें वो दी हुई होती हैं, तो वो ख़ुद कुछ खुद बोल रहा होता है, कुछ स्क्रिप्ट से उठाता है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वो होती है जो कि एज़ राइटर्स हम उनको प्रोवाइड करते हैं। तो हम प्रैक्टिकल एक एग्ज़ाम्पल लेते हैं। हमने फ़ैसला किया टीवी मॉर्निंग शो का। अब हम सोचें कि जी टीवी मॉर्निंग शो में होना क्या चाहिए। अब क्या होता है आजकल मॉर्निंग शोज़ में, क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। एक मैगज़ीन जैसे होता है ना लिखा हुआ, उसी तरह का वही कॉन्सेप्ट लेके सुबह एक वो पूरा टॉक शो करते हैं। एक होस्ट होता है, उसके बहुत सारी वो गेस्ट लेकर आती है, एक हॉरोस्कोप का सेक्शन होता है, मौसम का सेक्शन होता है, रेसिपी का सेक्शन होता है, और हम क्या मज़े मज़े की चीज़ें डाल सकते हैं उसमें। हम कुछ लाइफस्टाइल के बारे में बात कर सकते हैं, किसी सेलिब्रिटी को बुला सकते हैं। अब ये सारी चीज़ें जो हैं हमें एक आउटलाइन करनी पड़ेंगी। तो जो हम टॉपिक डिसाइड करते हैं, हम देख लेते हैं, चले लिखते हैं इनको कि जी हमारे टॉपिक्स क्या होंगे। पहला टॉपिक है हमारा न्यूज़।
अपडेट, यानी कि आ उस दिन की ख़ास ख़बरें क्या हैं। मेरे ख़्याल में उस दिन की ख़ास ख़बरें हम पॉलिटिक्स भी ले सकते हैं और हम फ़ैशन के बारे में, एक फ़ैशन शो हुआ है उसके बारे में या होने जा रहा है, पीएफडीसी का शो जो है उसके बारे में बात करेंगे, और हम बात करेंगे वेदर अपडेट, मौसम के बारे में। दूसरा टॉपिक हमारा होगा जी रेसिपीज़, और हमारा टॉपिक होगा बेसिकली जो फूड एंड हेल्थ के लिहाज से रेसिपीज़ हम बात कर रहे हैं, तो फूड एंड हेल्थ के बारे में हमें बात करनी होगी। और तीसरा टॉपिक जो हमारा होगा, वैसे तो बहुत सारे होते हैं मगर यहाँ के लिए हम तीन टॉपिक चूज़ करते हैं, news update, recipes, food and health, और आखिरी जो है वो हमारा होगा सेलिब्रिटी सेगमेंट, जिसमें हम एक सेलिब्रिटी से बात करेंगे। अब हमने फ़ैसला कर लिया कि जी ये हमारे टॉपिक्स हैं। अब इसमें रिसर्च करनी पड़ेगी हमें, हमें ये देखना होगा कि पॉलिटिक्स में क्या हो रहा है। फिर हम कहते हैं कि फ़ैशन, तो फ़ैशन शो होने वाला है, बहुत सारे डिज़ाइनर्स आएंगे, लाहौर में होगा, तीन दिन का शो है, उसके बारे में रिसर्च करेंगे कि कौन कौन से डिज़ाइनर्स हैं, क्या क्या होने जा रहा है। मौसम के लिहाज से बरसात है मगर आहिस्ता आहिस्ता मौसम जो है वो ऑटम की तरफ जा रहा है, तो हम उसकी तरफ बात करेंगे कि जी इस मौसम में क्या होता है, ज़ुकाम नज़ले ज़्यादा होते हैं, कैसी चीज़ें हैं। रेसिपी में हम कहते हैं कि जी फूड एंड हेल्थ, आजकल डाइट कॉन्शियस बहुत लोग हो गए हैं, तो हम नो कार्ब डाइट या लो कार्ब डाइट के बारे में बात करेंगे, तो उसमें रिसर्च करनी पड़ेगी कि ऐसे कौन कौन से खाने हैं जो इसमें लो कार्ब्स हैं या जो कि बड़े मज़े के बग़ैर आप बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स इस्तेमाल करें, रेसिपीज़ जो है वो हम शेयर कर सकते हैं। सेलिब्रिटी में हम चूज़ करेंगे कि जी हम किस सेलिब्रिटी से बात करेंगे। आम तौर पे जो सेलिब्रिटी पॉपुलर होती है, कोई मूवी निकली होती है, उसके लिहाज से हम बात करते हैं, तो हम कहते हैं चलिए जी परवाज़ जुनून अभी निकली है, तो हम हमज़ा अली अब्बासी को अप्रोच करेंगे, उससे बात करेंगे उस मूवी के बारे में। तो उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि मूवी है क्या, उसमें होता क्या है, हमज़ा का रोल क्या है, इस तरह की चीज़ें। तो ये सारी रिसर्च जो है हमें स्क्रिप्ट लिखने से पहले हमारे पास मौजूद होनी चाहिए। अगर हम फिर सोचते हैं कि अच्छा, जैसे हमने पहले कहा कि जी एक हमारे पास होस्ट होगी, तो हमारी जो होस्ट हैं वो होंगी, आजकल बहुत सी ख़वातीन हैं, मुख्तलिफ़ चैनल्स पे मुख्तलिफ़ होस्ट हैं। हम कहते हैं कि जी हमारी होंगी अनुशे अशरफ, ये हमारी होस्ट होंगी। हमारे गेस्ट जो हैं, हमने जैसे पहले कहा कि जी हमज़ा अली अब्बासी होंगे, और हमने कहा हमारे डेली जो लोग हैं, हमारे पास एक म्यूज़िक सेक्शन है, वो हमारे म्यूज़िशंस जो हैं वो परवाज़ जुनून मूवी के म्यूज़िक बजाएंगे।
तो हमने ये तय कर ली कि ये हमारे कैरेक्टर्स हैं, ये ये लोग होंगे और ये ये इस सेगमेंट में काम करेंगे। अगर हम अगले सेक्शन पे जाते हैं कि जी आउटलाइन क्या है, सबसे पहले हमने जैसे कि पहले भी थोड़ा सा हमने डिसाइड किया जी पहले न्यूज़ अपडेट आ गई, न्यूज़ अपडेट, इस पे अनुशे ने जो है बात की और जो भी हमारे पास न्यूज़ है पॉलिटिक्स की, फैशन की और वेदर की, वो बात करेंगी और वो उस ऑब्वियसली हम उनको वो दे देंगे, वो सारा उस तरह इट विल बी हाईलाइटेड। यहाँ पर obviously we will go into details के within politics we talking about change of government, in fashion we are going to talk about PFDC, in weather we are going to talk about rains. तो यानी कि आहिस्ता आहिस्ता हम क्या कर रहे हैं कि इसको बढ़ाते चले जा रहे हैं और जब हम स्क्रिप्ट लिखेंगे तो उसमें एग्जैक्ट कभी कभार हम साउंड बाइट्स या डायलॉग्स भी दे देंगे। अनुशे के लिए हम कुछ डायलॉग्स दे देंगे, हमज़ा के लिए जो कि वो आ, बात करें। जैसे हमें पता है कि जी उन जब वो आएंगे तो वो परवाज़ जुनून के बारे में जब बात करेंगे तो ऑब्वियसली उनको अपनी टीम के बारे में बात करनी है, परवाज़ जुनून के बारे में बात करते हुए हमारे जो आर्म फोर्सेस हैं उसके बारे में बात करनी है, ऐसी चीज़ों की बात करनी है अनुशे ने भी और जो हमारा गेस्ट आ रहा है जो कि ऑडियंस को अपील करेंगी, उनको सुन के मज़ा आएगा, ऑडियंस जो है उनसे रिलेट करेगी, तो वो चैनल जो है वो स्विच नहीं होगा। तो जो राइटर होता है उसका बहुत बड़ा उसके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो कंटेंट जा रहा है वो इतना इंगेजिंग हो, वो इतना अच्छा हो कि जो ऑडियंस है वो उनके साथ रहे और वो उन, उनको मज़ा आए और वो चैनल स्विच ना करे। So it's actually a very important role जो कि राइटर्स प्ले करते हैं। तो इसी तरह जिस तरह मैं फ़िलहाल तो सिर्फ न्यूज़ अपडेट तक का लिखा हुआ है, बट आहिस्ता आहिस्ता आप पूरा शो जो है इसी तरह आउटलाइन में आप भरते चले जाते हैं। अब अगर अगले सेक्शन पे जाएं तो सीन बाय सीन, यानी कि पहला सीन आपका न्यूज़ अपडेट का है, तो आप जो है उसको न्यूज़ अपडेट का टाइटल देते हैं और फिर आप नीचे कहते हैं कि जी Anushay sitting on the sofa with newspapers around her. तो आपने एक सीन सेट कर दिया कि ये सीन है, ये अनुषे जो है वो सोफ़े पे बैठी हुई है और उसके इर्द गिर्द जो है वो अखबार जो हैं वो फैले हुए हैं, तो उनको पता है कि हाँ जी अब बात होगी न्यूज़ की और ख़बरों की। और अनुषे जो है वो अखबार उठा के, मुख्तलिफ़ किस्म के अखबार उठा के वो ख़बर के हेडलाइंस भी पढ़ती हैं और ख़बर के बारे में आगे पढ़ती हैं। अगेन एज आई सेड, इसी तरह आप सारे सीन्स जो हैं, जो मुख्तलिफ सेगमेंट्स हैं, वो आप डिस्क्राइब करते चले जाते हैं। ये क्यों ज़रूरी है? ताकि अनुशे को पता हो कि उसने आके करना क्या है, जो डायरेक्टर है उसको पता हो उसने करवाना क्या है। तो क्योंकि जो स्क्रिप्ट राइटर होता है या जो राइटर होता है उसको पूरी एक कहानी पता होती है कि मुझे आज के पूरे शो में अपनी कहानी शुरू यहाँ से करनी है और आखिर में यहाँ तक उसको लेकर जाना है। तो इसी तरह हम जब बिल्ड करते रहते हैं तो सीन बाय सीन हम बताते हैं कि जी इस सीन में ये होगा, अनुशे बैठेंगी, सोफ़े पे बैठेंगी, अखबार उनके इर्द गिर्द होंगे और वो अखबार पढ़ के और लोगों को वो ख़बर जो हेडलाइंस हैं वो सुनाएंगी और उसके ऊपर तबसरा करेंगी। तो एक दफ़ा जब सीन सेट हो जाता है फिर हम आते हैं डायलॉग्स की तरफ, यानी कि अनुशे ने या जो गेस्ट है उन्होंने बोलना क्या है। जैसे कि मैंने पहले बताया कि टॉक शो में हमें एक एक डायलॉग देने की ज़रूरत नहीं होती, मगर हम कॉन्सेप्ट ज़रूर बताते हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हम अनुशे से कहेंगे कि डायलॉग में आपने जब आप फैशन के बारे में बात करें तो ये ज़रूर कहें the biggest fashion event of the season held with the top designers in Pakistan in our culture city of Lahore. तो हमने ये एक उसको साउंड बाइट दे दी कि भाई जो आप बोल रहे हो वो बोलते रहो, मगर ज़रूरी ये है कि ये वाला जो डायलॉग है या इसके इर्द गिर्द के जो ये कॉन्सेप्ट है इसके ऊपर ये ज़रूर बोलना है। तो हमने उसको एक हिंट दे दिया, जब हम स्क्रिप्ट देते हैं उसको हमने हिंट दे दिया कि जी अनुशे अपनी कॉन्वर्सेशन में when you talking about fashion तो आप ये ज़रूर बोलिएगा कि जी ये सबसे बड़ा जो हमारा फ़ैशन का इवेंट है इस सीज़न का, और जो सारे हमारे टॉप डिज़ाइनर्स हैं वो उधर आएंगे और लाहौर के शहर में होंगे और तीन दिन होगा। तो इसी तरह हम उसको एक हिंट दे देते हैं कि ये डायलॉग्स हैं। जो आखिरी चीज़ है वो नोट टू डायरेक्टर्स होता है, यानी कि अगर हमने कोई ख़ास हमने एक एंगल बताना हो या कुछ और चीज़ ऐसी बतानी हो जो कि डायरेक्टर्स को हम नोट्स देना चाह रहे हैं, यानी कि अब जब अनुशे बात करें फ़ैशन की तो हम डायरेक्टर के साथ हम यहाँ पर उसको नोट्स दें कि जी जब अनुशे फ़ैशन की बात कर रही है तो आप make sure that Anushe is her whole clothing is showing, क्योंकि वो भी ऑब्वियसली फैशनेबल तरीके से तैयार होकर आई होगी और वो अपने uh, उसको फिर हम जब फैशन से उसको रिलेट कर सकें तो हम नोट्स में लिखेंगे long shot of Anushe to show her clothes. तो ये हम नोट्स फॉर डायरेक्टर्स भी दे सकते हैं। तो ये अगर आप देखें आहिस्ता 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 हमने किया ये है कि हमने एक पूरा स्क्रिप्ट जो है वो तैयार कर लिया एक मॉर्निंग शो के लिए। तो इस तरह जब हम लिखते हैं ऑब्वियसली ये अब मैंने आपको थोड़े से हिंट्स दिए हैं, जब आप लिखोगे तो वो पूरा पूरा लिखा जाएगा। एक दफ़ा जब आप लिख लोगे, as I have said throughout इस कोर्स में शुरू से लेके आखिर तक uh, वो यही है कि write it, research it, revise it over and over again till you perfect it. Thank you.